ओम स्रीगनी सायना मदोस्तू एस्टू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 30 अक्तूबर सौंबारे के रासी फल के पारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं ज से समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने वीडियो पहुंश सकें चैनल दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटेव रहने वाला हैं दोस्तों आप लोग बहुत ही अधिक संतु प्रवर्ति के होते हैं आप अपने शमाजिक संबंदों को आज और अधिक मजबूत करेंगे धर्मिक कारों में आज आपका अधिक समय व्यातित होगा घर में किसी के विवास संबंदित कोई योजना बन सकती हैं आज कोई रुकी हुई बड़ी पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं काफी हद तक हल हो जाएंगी तथा टैंसन भी दूर होगी घर के बुजुर्गों का आशिरवाद और सयोग आपकी परिस्तानियों में सायक सिद्ध होगा आपके व्यक्तित्व तथा आत्मा विश्वास के समक्ष आपके विरोधी परस्त होंगे समाज में आपक कारों को भी बहतरीन तरीके से करने में समर्थ होंगे दोस्तों आज संतान को भी कोई महत्पपूर्ण और बड़ी उपलब्दी मिलने से घर में खुसी भरा माहुल रहेगा नजदी के रिश्तेदारों के साथ गैट टूगेदर का भी प्लान बन सकता है खर्चों की भी आपके पक्ष में आ सके साथ ही किसी महत्पपूर्ण व्यक्ति का भी सहोग आपके कारों को और अधिक शुगम बनाएगा पिछले कुस समय की ठकान भरी दिन्चरिया से आज आज आपको रात मिलेगी साथ ही समय नजदी की मित्रों के साथ मनोरंजन संबंदी आमोद प्रम कारी से संबंदित कोई सुब सूचना आज आपको मिल सकती है जिससे घर परिवार में काफी खुसी बरा माहौल रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों आज किसी भी प्रकार की यात्रा से नुकसान होने की संभावना लग रह ही है इसलिए यात्रा को आज स्थागित रखें आर्थिक समस्याओं को लेकर घर में कुछ तनाव भी आज रह सकता है आज दोस्तों और बेकार के कामों में अपना समय व्यर्थ ही व्यतित ना करें क्योंकि इनकी वज़े से आपके महत्मपूर्ण कार रहें बीच में ही रह जाएंगे विध्यारती वर्ग को अपनी पड़ाहिक के प्रती ज्यादा ध्यान देनी की आवशकता है आएके सादन भी आज आपके लिए सामाने ही रहेंगे इसलिए अपने खर्चों पर अंकुष लगाकर रखना आवशक है पैसे के मामलों में हात तंग रह सकता है परंत कोई मतबेद आज हो सकता है पुलिस थाने जाने की भी नौबत आ सकती है इसलिए अपने आक्रोस पर कंटोर लखना जरूरी है कोई भी निर्णे दिल की अपेक्छा दिमाग से ले भावुकता में आकर आप अपना नुक्षान कर सकते हैं बच्चों की गती विदियों पर क बश्चले जमीन जायदात से संबंदित कावजी कार्रवाहि को बहुती अधिक ध्यान से करें किसी भी प्रकार की दोका दड़ी आपके साथ हो सकती है थोड़ा साफधन रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जब की लवलाइफ के शी रहने वाली हैं दोस्तों घर के किसी भी मा व्यक्ति के प्रती आज आकरशन बनने से परसनल लाइफ में कुछ दिक्कतें उत्पन हो सकती हैं इसलिए अपनी भावनाओं को सहयमित रखें पती पतनी के मदुर संबंद रहेंगे किसी बच्चे की नकारात्मक बात को लेकर कुछ तनाव रह सकता है पती पतनी में भावना अच्चे निकालें घर के लोग आपकी भावनाओं की काफी कदर करेंगी दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवर्शा व्यक्तियों के लिए आज प्रमोशन के योग बन रहे हैं साथी साथ कार छेत्र में आज मन कुछ विचलित होने की वज़े से ध्यान नहीं लग पाएगा तथा निर्ने लेने में भी कुछ ऐस हैज महसूस करेंगे इसलिए कोई भी काम करने से पहले घर के वरिष्ट जनू की सला आप अवश्च चलें वेवसाइक परिस्तितियां अभी पूर्ववत ही रहेंगी परंतों मार्केटिंग संबंदित कारों से आज कुछ फायदेवंद ओर भी आपको मिल सकते हैं इसलिए पार्टियों के साथ आज संपर्क में रहें सरकारी सेवारत व्यक्तियों को का की आज अधिकता रहेंगी आज कारे छित्र में गतिविदियां बहतर रहेंगी आपकी छवी की वज़े से मार्केट में आपको अच्छा ओर्डर मिलने की आज संभावना हैं इसलिए अपना पूरा ध्यान अपने कारे पर ही केंद्रित रखें नोकरी पेशा व्यक्तियों क कर सकते हैं बच्चों की गतिविदियों पर कड़ी नजर रखें उनके द्वारा किसी प्रकार का आज नुक्सान हो सकता है दोस्तों अपने व्यक्तियों किसी भी प्रकार के प्लान को आप दूसरों से सेर ना करें नहीं तो आपको काम का जादा फायदा नहीं होगा और लो सब्धान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आपका स्वस्त कैसा रहने वाला है दोस्तों अपने आप में आत्म भल की कमी आज आप महसूस करेंगे इसकी वज़े से शाररिक कार्रे छमताओं में भी कमी आएगी इसलिए आज आप अपने आपको बहुती ऐस्वस्त महसूस करें इसके लिए आप अपनी दिंचरिया को बहुती सयमित रखें इसके लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्णान आदिश निर्वत्र होने के बाद किशी तालाव के किनारे जाकर मचलियों को आटे की छोटी छोटी गोलियां बना कर खिलाएं जया दोस्तो ऐसा करने से धन संबंदित सभी परेशानियों का अंत होता है और भगवान भोलेनात आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन होते हैं और भगवान भोलेनात के किरपा आप पर सदेब बनी रहेगी या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही विशेश लाब प्राप्त होगा दोस्तो भगवान भोलेनात का अशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भोलेनात अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद